जय हिंद प्यारे साथियों, नमस्कार और स्वागत है आप सभी का BPSC Wallah यूट्यूब चैनल पर। मैं अविनाश आप सबों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे असम में मुस्लिम मैरिज लॉ और डाइवोर्स बिल के बारे में। जी हां, क्या ये कदम असम सरकार द्वारा जो Uniform Civil Code की जो बात हो रही है, ucc की जो चर्चा कुछ दिनों से चल रही है भारत में, उसकी तरफ उठाया गया एक पहला स्टेप है या कुछ और? क्या इसमें राजनीति है या इस यहां पर वोट बैंक का ध्रुवीकरण की कोशिश की जा रही है? इन सारे तमाम पहलुओं पर आज का ये डिस्कशन केंद्रित रहेगा। इस वीडियो पे हम लोग इन सारे बातों पे बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखें और जरूर से जरूर समझने की कोशिश करें हर एक पॉइंट को। तो दोस्तों, आप जैसा कि देख सकते हैं मेरे आप स्क्रीन पे, Assam compulsory registration of Muslim marriage and divorce bill 2024 की बात हम लोग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं himanta biswa sarma जी जो कि असम के सीएम हैं, उनका एक जो यहां पर आया है टर्म कि निकाह को पहले काजी रजिस्टर करते थे, अब सरकार इनका रजिस्ट्रेशन करेगी और बाल विवाह का रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। आखिर इन तमाम चीजों का संदर्भ क्या है, जब हम लोग स्टेप टू स्टेप चलते हैं तो उसमें समझ में आएगा हमारे पास बात। आप ये himanta biswa sarma जी का एक ट्वीट पहले देख सकते हैं। ये 29 अगस्त की ट्वीट है जो उन्होंने की थी। Today is a historic day in our effort to fight the social evil of child marriage. The Assam Legislative Assembly has passed the Assam Compulsory Registration of Muslim Marriage and Divorces Bill 2024. This act will now make it mandatory to register marriages with the government and cannot contravene the legal age of marriage of 18 years for girls and 21 years for boys. ये himanta biswa sarma जी का ट्वीट है जब उन्होंने वहां पर आसाम विधानसभा के द्वारा जब ये बिल पास किया गया तब। अब थोड़ा सा आगे हम लोग सरल शब्दों में, आसान शब्दों में जानने की कोशिश करते हैं अपने बिल को। देखिए, Assam compulsory registration of marriage and divorce bill 2024 की अगर बात करें तो सबसे पहले तो आप यहां पर यह समझने की कोशिश करिएगा कि असम विधानसभा ने 29 अगस्त को मुस्लिम शादियां और तलाक रजिस्टर करने वाले 90 साल पुराने कानून Assam Muslim marriage and divorce registration act 1935 को रद्द करने का बिल पास किया। पहले वहां पर जो आखिर चीजें चलती थी, मुस्लिम मैरिज और डाइवोर्स रजिस्ट्रेशन एक्ट जो था वह किसके अंतर्गत होता था, तो 1935 में एक्ट लाया गया था ब्रिटिश काल में, उसी एक्ट के द्वारा वहां पर उनका मैरिज और डाइवोर्स रजिस्ट्रेशन चलता था।
इस बिल का नाम Assam compulsory registration of Muslim marriage and divorce bill 2024 है। बिल का नाम आ गया। इस बिल ने किसको रिपील किया, किसको कैंसिल किया, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लिए। अब देखते हैं कि असम सरकार के राजस्व और आपदा प्रबंधन मंत्री जोगेन मोहन द्वारा यह बिल पेश किया गया और इस बिल ने क्या किया है, मुस्लिम विवाह और तलाक अधिनियम 1935 की जगह लिया है। इससे पहले भी असम सरकार ने इसके संदर्भ में एक अध्यादेश लाया था, मार्च में, मार्च 2024 में एक ऑर्डिनेंस लाया था और उस ऑर्डिनेंस के जरिए इस जो ब्रिटिश काल का बिल था उसको निरस्त किया गया था और इसी ऑर्डिनेंस के को अधिनियम बनाने के लिए 22 अगस्त 2024 को विधानसभा में एक बिल पेश किया गया और जो बिल पेश हुआ है वही बिल 29 अगस्त को विधानसभा के सदन से पास होकर के क्या हो गया, तो अधिनियम के रूप में कन्वर्ट हो गया। अब बात करते हैं इस बिल में दो महत्वपूर्ण प्रावधान हैं। जो बिल के दो महत्वपूर्ण प्रावधान हैं उन प्रावधानों के बारे में मैं आपको बताता हूं कि बिल के आखिर प्रावधान क्या है। ये देखिएगा, पहला, मुस्लिम शादी का रजिस्ट्रेशन अब काजी नहीं सरकार करेगी। पहले क्या होता था, मुस्लिम जो शादियां होती थी उसका रजिस्ट्रेशन कौन करते थे, काजी। अब काजी नहीं करेगी, सरकार करेगी। एक तो ये आ गया। दूसरा है कि बाल विवाह के पंजीकरण को अवैध माना जाएगा और अगर कोई बाल विवाह की कोशिश होती है तो उसको क्या मान लिया जाएगा, इलीगल माना जाएगा। अभी मैं शर्तों में बताऊंगा, इसके लिए टोटल छह कंडीशंस, छह शर्तें तय की गई हैं, तो उन्हें उस समय आपको और भी चीजें क्लियर होंगी। अब देखिएगा, Assam Muslim marriage and divorce registration act 1935 में 21 साल से कम उम्र के पुरुष और 18 साल से कम उम्र की महिला की शादी का रजिस्ट्रेशन किए जाने की संभावना थी। जो 1935 का जो ब्रिटिश काल का जो बिल था उस बिल में 21 साल से कम उम्र के पुरुष और 18 साल से कम उम्र की महिला की शादी का रजिस्ट्रेशन किए जाने का प्रोविजन था, पॉसिबिलिटी था। अब उसको क्या किया गया है, खत्म कर दिया गया है। मुख्यमंत्री, अब देखिए मुख्यमंत्री जी जब ऐसा बिल पास होगा तो अपना तो कुछ ना कुछ वक्तव्य देंगे। himanta biswa sarma ने स्पष्ट किया कि काजियों द्वारा किए गए पिछले विवाह पंजीकरण वैध रहेंगे और केवल नए विवाह ही नए कानून के अधीन होंगे। एक बड़ा सवाल यह था कि क्या जो बिल आने से पहले के जो काजियों के द्वारा विवाह को रजिस्ट्रेशन दिया गया है क्या वो वैध नहीं होंगे, क्या वो भी अवैध हो जाएंगे? तो स्पष्ट तौर पर मुख्यमंत्री जी द्वारा यह घोषणा कर दी गई कि बिल आने से पहले जो भी काजियों के द्वारा विवाह कराए गए हैं वह विवाह मान्य रहेंगे। यानी अब जो विवाह होगा बिल आने के बाद में, अधिनियम बनने के बाद में अब जो विवाह होंगे उनके लिए सरकार से मंजूरी लेनी पड़ेगी। उसका कंप्लीट प्रोसेस बताया गया है।
साथ ही उन्होंने कहा कि हम मुस्लिम धार्मिक कानून के तहत इस्लामी रीति रिवाजों से संपन्न विवाहों में बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं कर रहे हैं। वो ये भी बात कह रहे हैं कि हो सकता है कि इसका क्या हो जाए, धार्मिक एक कह सकते हैं कि तंज लोग कह सकते हैं या धार्मिक तौर पर यहां पर भेदभाव की बात भी आ सकती है, और himanta biswa sarma जी तो इसके लिए काफी ज्यादा पॉपुलर भी रहे हैं, तो ये टर्म आगे सामने आ सकता है उनकी छवि को देखते हुए भी। इसलिए वो स्पष्ट कर रहे हैं कि हम हस्तक्षेप नहीं कर रहे हैं, हमारी एकमात्र शर्त यह है कि इस्लाम द्वारा निषिद्ध विवाहों का पंजीकरण नहीं किया जाएगा। यानी वैसे विवाह जिसको इस्लाम में भी निषिद्ध किया गया है, प्रोहिबिट किया गया है, उसका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। ठीक है, तो ये मुख्यमंत्री जी का भी स्पष्टीकरण आ गया। अब हम लोग विवाह के इस बिल के खास करके प्रावधानों को देखते हैं। देखिए, नया कानून है क्या? तो नया कानून में विवाह के तहत जो विवाह पंजीकृत होने के लिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि छह शर्त पूरा होना चाहिए। कितना शर्त पूरा होना चाहिए? तो यहां पर छह शर्त पूरा होना चाहिए। अब वो छह शर्त कौन है? पहला तो ये कि दंपत्ति को विवाह के बाद से पति पत्नी के रूप में साथ रहना चाहिए। कई सारे मामलों में ऐसा देखा गया कि विवाह के बाद लड़कियों को छोड़ करके जो उनके हस्बैंड होते थे वो चले जाते थे। तो अब निश्चित तौर पर कर दिया गया कि जो शादीशुदा जोड़े हैं उनको पति पत्नी के रूप में साथ रहना होगा। दूसरा, विवाह की तिथि से कम से कम तीस दिन पहले विवाह और तलाक रजिस्ट्रार के जिले में रहना चाहिए। क्या है? तो विवाह की तिथि से कम से कम तीस दिन पहले विवाह और तलाक रजिस्ट्रार के जिले में रहना चाहिए। तीसरा, विवाह की तिथि पर लड़कियों की आयु कम से कम 18 वर्ष और लड़कों की आयु 21 वर्ष होनी चाहिए। यह आपको पता है। इस यहां पर आ जाएगा विवाह के लिए स्वतंत्र रूप से सहमति होनी चाहिए, यह नहीं कि जबरदस्ती कोई विवाह कर रहे हैं। फिर विवाह के समय वे स्वस्थ दिमाग के हों और अक्षम या पागल नहीं हो। और क्या है? शरीयत या मुस्लिम कानून के अनुसार निषिद्ध संबंध की सीमा के भीतर ना हो, या वैसा जो आ, कह सकते हैं कि शरीयत या इस्लामी कानून के अंतर्गत निषिद्ध हैं उसको यहां पर मान्यता नहीं मिलेगी, मतलब उसकी सीमा के भीतर रहें। तो अगर ये छह कंडीशंस आप पूरी कर रहे हैं तब आपको क्या मिलेगा? विवाह को मान्यता मिलेगी। विवाह पंजीकरण के लिए आवेदन में दंपत्ति की पहचान वर्णित होनी चाहिए। ये जैसे कोर्ट मैरिज का प्रोसीजर होता है, आप समझिए वही वाला हो रहा है। आयु और निवास स्थान को प्रमाणित करने वाले दस्तावेज भी शामिल होने चाहिए कि भाई आपकी एज, लड़की की एज 18 साल हो रही है कि नहीं हो रही है, लड़का का एज 21 साल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और निवास स्थान कहाँ के आप निवासी हैं, इसको प्रमाणित करने वाला डॉक्यूमेंट भी होना चाहिए।
विवाहित दंपत्ति या वर और वधू को विवाह के समय अपनी वैवाहिक स्थिति भी घोषित करनी होगी कि वे अविवाहित हैं, अनमैरिड हैं या डाइवोर्सी हैं, तलाकशुदा हैं। लड़कियां अगर विधवा हैं तो उनकी, या लड़के विधुर हों तो उनकी बात, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आपको अपना मैरिटल स्टेटस भी क्लियर करना होगा। प्रस्तावित कानून का उद्देश्य दोनों पक्षों की सहमति के बिना विवाह को रोकना है और विवाहित महिलाओं को वैवाहिक घर में रहने और भरण पोषण प्राप्त करने के अपने अधिकारों का दावा करने में सक्षम बनाएगा। यह विधवाओं को उनके पति की मृत्यु के बाद उनके उत्तराधिकार के अधिकार और अन्य लाभों का दावा करने में भी मदद करेगा। पहले क्या होता था कि उनको उत्तराधिकार और अन्य लाभ का दावा नहीं मिलता था, अब ऐसा माना जाएगा। पुरुषों को विवाह के बाद अपनी पत्नियों को छोड़ने से हतोत्साहित करेगा और विवाह संस्था को मजबूत करेगा। जो विवाह संस्था की बात होती है, मैरिज मैरिज इंस्टीट्यूशन की बात, उसको क्या करेगा, ये मजबूती प्रदान करेगा बिल। साथ ही ध्यान रखिएगा, इसमें बाल विवाह रोकने की बात की गई है। himanta biswa sarma जी साफ तौर पर यह भी कह रहे हैं कि अभी जो पॉलीगैमी का ट्रेंड है, बहु विवाह की प्रथा है, उस बहु विवाह की प्रथा पर भी हम जल्द ही बिल लाएंगे, ये भी वो कह रहे हैं। तो इसमें अभी केवल और केवल बाल विवाह की बात की गई है, बहु विवाह की बात नहीं की गई है। इसको अंडरस्टूड कर लीजिएगा। नए कानून का, अब नया कानून आया तो विरोध तो होना लाजमी है, और वह भी जब असम की सरकार और खास करके himanta biswa sarma जी लेकर आए। एआईयूडीएफ यानी All India United Democratic Front ने इस कानून की आलोचना की। कानून के खिलाफ बोलते हुए एआईयूडीएफ नेता अमीनुल इस्लाम ने कहा कि हम बाल विवाह के खिलाफ हैं। उनका कहना है कि हम बाल विवाह के खिलाफ हैं, लेकिन सरकार पिछले अधिनियम में कुछ प्रावधानों में संशोधन कर सकती थी। मतलब जो 1935 का एक्ट था उसमें बाल विवाह को रोकने के लिए केवल आप संशोधन कर देते, बाकी चीजों को रहने देते। लेकिन इसके बजाय उन्होंने असम मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम और 1935 को निरस्त कर दिया। और अब उनका कहना है कि हमारे पास मामले को शीर्ष अदालत में ले जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। तो यानी एआईयूडीएफ के प्रेसिडेंट साहब ने कहा है कि हम इस बिल के खिलाफ कहां जाएंगे, तो न्यायपालिका का दरवाजा खटखटाएंगे और न्यायपालिका के भीतर जाएंगे और वहां पर इस मामले में जजमेंट लेने की कोशिश करेंगे। तो ये तमाम पहलू हैं। आपने यहां पर असम सरकार का भी स्टेटमेंट समझ लिया और आपने यहां पर जो विपक्ष की तरफ से एआईयूडीएफ का जो स्टेटमेंट आया है वो भी समझ लिया। हालांकि अगर बात करें 18 वर्ष और 21 वर्ष निषिद्ध कर इसको फिक्स करने की, एक फिक्स कर देने की, तो ये अच्छी ही बात है कि बाल विवाह को निषिद्ध किया गया है, इसमें बिल में कहीं कोई खामी नहीं है। और उम्मीद करते हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे या कोई हाई कोर्ट भी अगर इस बिल पर चैलेंज किया जाता है तो माननीय अदालत के द्वारा भी इस बिल को बरकरार रखा जाएगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग इतने प्रावधानों पर चर्चा किए हैं और उम्मीद करते हैं कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। और साथ ही साथ ये भी उम्मीद किया जा सकता है कि ये जो हम लोग बात कर रहे हैं ucc की दिशा में बढ़ता हुआ एक कदम भी ये हो सकता है।
तो तमाम पहलुओं के साथ फिर किसी नए वीडियो के साथ आप मेरी मुलाकात आपसे होगी। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।